आइए Pseudo Force को समझते हैं। एक ट्रेन है जो कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन ए से जा रही है और उस ट्रेन के अंदर एक बॉब लटक रहा है। सो, अभी वो वर्टिकल के साथ किसी पार्टिकुलर एंगल से है। अगर कोई पर्सन जो कि ग्राउंड पे खड़ा है उस बॉब को अगर देखता है तो वो उस बॉब का फ्री बॉडी डायग्राम बनाते वक्त लिखेगा कि उस पर एक mg force लग रही है जो कि डाउनवर्ड है, एक टेंशन फोर्स लग रही है और उस बॉब की एक्सेलरेशन a है। और अगर बॉब का वर्टिकल से एंगल थीटा है तो वो कहेगा T cos theta is equal to m g और T sin theta is equal to m a. लेकिन अगर कोई पर्सन जो कि ट्रेन के अंदर खड़ा है वो इसको ऑब्जर्व करता है तो उसकी एक्सेलरेशन तो सेम है जो बॉब की एक्सेलरेशन है, तो वो कहेगा कि एक्सेलरेशन बॉब की जीरो है, इस पे एक फोर्स नीचे mg लग रही है, दूसरी फोर्स इस पे टेंशन लग रही है। एक और फोर्स हमें यहाँ पे है जो कि शो करनी पड़ेगी, वो है Pseudo Force. क्योंकि हमारा जो पर्सन ट्रेन के अंदर है वो non inertial frame of reference है, तो हमें एक यहाँ पे Pseudo Force लगानी पड़ेगी जो कि पर्सन के एक्सेलरेशन से अपोजिट डायरेक्शन में होगी, and that would be mass into acceleration of person which is same as that of train. So now अगर ये इक्वेशन लिखता है तो ये भी कहेगा कि T cos theta is equal to mg और T sin theta is equal to ma. हालांकि इक्वेशन सेम आई है लेकिन कंसेप्ट अलग-अलग है।